तो हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हो कि kitne reports karne के बाद आपकी instagram I'd delete होंगी तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आ चुके हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप kitne report करोगे आईडी को तब आपकी कोई भी आईडी जो है डिलीट करने की वो कैसी आईडी डिलीट होंगी। तो चलिए सबसे पहले तो आपको मैं बता देता हूँ अकॉर्डिंग टू अपने गूगल की तरफ से। तो सबसे पहले मैं गूगल पे क्या करता हूँ, क्रोम ब्राउज़र ओपन करता हूँ और देन यहाँ मैं क्या करता हूँ, प्लस वाला आइकन पर क्लिक करके मैं डायरेक्टली यहाँ सर्च कर लेता हूँ कि कितने हमको यह दिखाता है। सिंपल से देख सकते हो मैं आ जाता हूँ यहाँ, सिंपल से आ चुका हूँ मैं यहाँ सर्च बार में। सिंपल से यहाँ सर्च करता हूँ मैं हाउ मैनी, देखो यहाँ क्या करता हूँ मैं हाउ मैनी, देख सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ देखने के लिए मिल रहा हूँ how many report to get banned on instagram. तो सिंपल सा इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ देख सकते हो अभी यहाँ काफ़ी सारे देखने के लिए मिल जाएंगे आपको। तो इसमें देखो मैं आपको क्लियरली बताता हूँ, मैंने सब पहले ही पढ़ रखा है, तो सिंपल से मैं आपको बता देता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ क्लियरली बता रहा है कि अगर आपको रूल के हिसाब से बताया गया है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक अकाउंट से आप एक report कर सकते हो कोई भी अकाउंट को। तो आपको इसमें कम से कम 4 से 5 report करोगे तब आपको instagram को सिग्नल जाता है क्या आपको ये अकाउंट पे कुछ एक्शन लेना चाहिए। तो सिंपल से आपको क्या करना है कि, अ, 45 से 60 मिनट के अंदर आपको कितने 4 से 5 Reports जाने को ना, तब आपका वो सिग्नल जाएगा instagram टीम को कि ये अकाउंट में कुछ गड़बड़ है, तभी वो अकाउंट को चेक करेंगी। अगर आप एक अकाउंट एक बार report करते हो तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि वो बोलेंगे कि ये कोई गलती से हो गया होगा। तो सिंपल से आपको क्या करना है, अगर आप करते हो तो आपको क्या करना है, 45 से 50 मिनट के बीच में पाँच रे-, 4 से 5 report हो जाएंगे तब आपको ये, instagram को सिग्नल जाएगा और instagram टीम चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, कौन सी पोस्ट इसमें गलत है या अकाउंट गलत है, तो वो चेक करेंगे। अगर कुछ दिक्कत मिलती है उनको तो वो अकाउंट तुरंत वहाँ से रिमूव कर देंगे। सिंपल से आपको मैं बताना चाहता हूँ कि 3 से 4 report तो होना चाहिए, तभी आपका अकाउंट में कुछ वो चेक करेंगे instagram टीम। तो सिंपल सा तो प्रोसेस था जो कि मैंने आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। इससे रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आती है आप instagram पे आ सकते हो और आपको यह मैसेज कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी वीडियो के साथ। Thank you for watching.